नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम और MadhyaPradesh के मुख्यमंत्री के तौर पर चौथी बार आज शपथ ले ली है shivraj singh chouhan ने। इससे पहले shivraj singh chouhan ने 2005 में शपथ ली थी, उसके बाद 2008 में शपथ ली थी और उसके बाद ली थी 2013 में, जिसके बाद 2018 में उनकी सरकार कुछ सीटों से हार गई थी, जिसकी वजह से 15 महीने के लिए कमलनाथ को ये गद्दी मिली थी। लेकिन घूमकर एक बार फिर से पहिया वहीं आ गया है और शिवराज सिंह चौथी बार MadhyaPradesh के मुख्यमंत्री बन गए हैं, जिसकी शपथ उन्होंने आज एक बेहद सादा समारोह में ली, जिसमें बहुत ज़्यादा लोगों को नहीं बुलाया गया था क्योंकि कोरोना वायरस से लड़ना है। और यही बात उन्होंने जब वो उन्हें विधायक दल का नेता चुना गया था तब भी उन्होंने कहा था कि मैं भारतीय जनता पार्टी को माँ की तरह मानता हूँ, मैं उसका बेटा हूँ और हम जश्न नहीं मनाएंगे, कोई बहुत बड़ा आयोजन नहीं करेंगे, क्योंकि आज प्रदेश को सबसे पहले कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए हमें काम करना है और मैं सीधे यहाँ से अपने कार्यालय जाऊँगा। इस जो वायरस है इसके प्रसार को रोकने के लिए पहले रणनीति बनाई जाएगी। सीधे तौर पर उन्होंने विनम्रता के साथ कहा कि ये जो मौका मिला है इसको हम जनता की सेवा में लगाएंगे और जिस तरीके से पिछली सरकार ने जनता को परेशान करने का काम पंद्रह महीने में किया है उसको अब हम सही करने का काम करेंगे। जो खजाना लूटा जा रहा था अब उस खजाने को भर के जनता की सेवा में लगाना और सबसे बड़ी प्राथमिकता हमारी होगी कोरोना वायरस से लड़ना, लोगों के स्वास्थ्य का ध्यान रखना। उसके अलावा भ्रष्टाचार, बेईमानी, लूट का जो एक तंत्र चला दिया था कमलनाथ ने, उस पर लगाम लगाना भी पहली प्राथमिकता होगी। निश्चित तौर पर shivraj singh chouhan पहले भी मुख्यमंत्री रहे हैं, पंद्रह साल तक वो मुख्यमंत्री रहे और उनके काम को सराहा भी गया। यही वजह थी कि पंद्रह साल के inter and anti incumbency factor के बावजूद MadhyaPradesh में जो अंतर था जीत और हार का कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच में, वो बहुत ज़्यादा नहीं था, केवल सात सीटों का अंतर था। और अभी भारतीय जनता पार्टी के पास एक सौ छह विधायकों का समर्थन हासिल है। उसके अलावा चार निर्दलीय विधायकों का समर्थन भी सीधे तौर पर उनको मिलता हुआ नजर आ रहा है, जो कि एक सौ दस की संख्या हो जाएगी। और अगर इसमें वो तीन सपा और बसपा के विधायक भी मिला दिए जाएं तो निश्चित तौर पर ये बढ़कर एक सौ तेरह हो जाएगा। उसके अलावा चौबीस सीटों के लिए अगले छः महीने के भीतर चुनाव होना है, जिसमें वो बाईस विधायक वो होंगे जो jyotiraditya scindia के समर्थन में कांग्रेस छोड़कर आए हैं और उम्मीद ये है कि बाईस में से ज़्यादातर विधायक चुनकर आ जाएंगे। हालांकि अभी अगर बात की जाए तो अभी जो आंकड़ा बैठता है बहुमत का, वो आंकड़ा है दो सौ छह में से एक सौ तीन विधायक का चाहिए। भारतीय जनता पार्टी के पास पहले से ही एक सौ छह है और अगर निर्दलीय भी इनके साथ आ जाते हैं तो ये आंकड़ा बढ़कर एक सौ तेरह हो जाएगा, जो कि बहुमत से दस ज़्यादा होगा। निश्चित तौर पर छः महीने तक तो कोई भी इस सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव भी नहीं ला सकता है, क्योंकि पहले से बहुमत है। चुनाव होगा, उसके बाद स्थितियां बदलेंगी और उसमें भी उम्मीद है कि अब jyotiraditya scindia और शिवराज की जो जोड़ी है उसके दम पर जो पूरा का पूरा ये चंबल मंडल है, चंबल का इलाका है जहां से ये विधायक जीत कर आए हैं, वहां ये बहुत अच्छा क्लीन स्वीप करके बहुमत के आंकड़े को बहुत ऊपर पहुंचाने का काम करेंगे। कांग्रेस के पास अब विधायकों की संख्या 90 से कम रहती हुई नजर आ रही है। पहले कांग्रेस के कमलनाथ ने दबाव बनाने की कोशिश की थी और ये कोशिश की थी कि कांग्रेस के सभी विधायक अगर इस्तीफा दे दें तो राज्य के अंदर विधानसभा भंग करने की स्थिति आ जाएगी, लेकिन इस पर विधायक राजी नहीं हुए और उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि अगर ऐसी स्थिति आएगी तो वो बगावत कर देंगे। खुली बगावत से डरते हुए कमलनाथ और Congress party के आला कमान ने उस फैसले को वापस ले लिया, जिसके बाद स्पष्ट हो गया था कि अब MadhyaPradesh में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनने जा रही है। और उस स्थिति में सबसे आगे नाम shivraj singh chouhan का ही चल रहा था, उसके अलावा Narendra सिंह तोमर का भी नाम था, गोपाल भार्गव जैसे तो और नरोत्तम मिश्रा जैसे नाम भी चर्चा में थे, लेकिन उसके बावजूद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने रविवार को ही ये स्पष्ट कर दिया था कि इस बार भी मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ही बनेंगे और इसी के लिए उन्होंने एक दिन में चार बार उनसे फ़ोन पर बात की और उसके बाद उनकी तरफ से सिग्नल मिलने के बाद में विधानमंडल के जो सदस्य थे भारतीय जनता पार्टी के, उन लोगों ने एक मत से इसको स्वीकारा। हालांकि सभी एक जगह इकट्ठे नहीं थे। बी डी शर्मा ने और गोपाल भार्गव ने प्रस्ताव रखा और उसके बाद बी डी शर्मा ने इसका समर्थन किया। उसके अलावा दूसरे जो पर्यवेक्षक थे उन सभी ने, बाकी जो विधायक थे जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा इस पूरे मामले में भाग ले रहे थे, उन सभी ने भी shivraj singh chouhan के नाम पर अपनी मुहर लगा दी, जिसके बाद स्पष्ट हो गया कि अब shivraj singh chouhan चौथी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। राज्यपाल ने उन्हें 9 बजे का समय दिया था, जिसके बाद वो सीधे समारोह में वहां पर 9 बजे उन्होंने आज शपथ ली और शपथ लेने के बाद फिर से उस कुर्सी को उन्होंने संभाल लिया, जिसका एक रिकॉर्ड बना, क्योंकि इससे पहले श्यामाचरण शुक्ल और अर्जुन सिंह तीन तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके थे shivraj singh chouhan, लेकिन अब चौथी बार मुख्यमंत्री बनके shivraj singh chouhan ने स्पष्ट कर दिया है कि वो MadhyaPradesh के सबसे ज़्यादा बार मुख्यमंत्री बनने वाले व्यक्ति बन गए हैं। निश्चित तौर पर अब तक जो बातें होती रही थी उन चीज़ों को देखते हुए अब ये निश्चित है कि जो कुछ कमलनाथ की सरकार में हुआ है, जो कुछ गड़बड़ियां हुई जिसकी वजह से 22 विधायक अलग हुए, जिसकी वजह से jyotiraditya scindia को बगावत करनी पड़ी और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर लिया, उन चीज़ों को सुधारने की प्राथमिकता सबसे पहले shivraj singh chouhan की रहेगी। जिस तरीके से यूरिया घोटाले से लेके जो किसानों को लेकर समस्याएं पैदा की गई, उसके अलावा बेरोजगारी भत्ते के नाम पर लोगों को ठगा गया, उन सारी चीज़ों को अब सुधारने के लिए shivraj singh chouhan को एक बार फिर से मौका मिला है।
अब चूंकि jyotiraditya scindia के गुट के लोग अभी विधायक नहीं हैं तो उनके मंत्री बनाए जाने की संभावना अभी फिलहाल तो कम है, लेकिन बाद में जब वो विधायक बनकर जीत कर आएंगे तो निश्चित तौर पर वो भी मंत्री बनेंगे। और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भी तमाम लोग जो मंत्री पद की दौड़ में हैं उनको भी शपथ बाद में दिलाई जाएगी। लेकिन ये निश्चित हो गया है कि आज से भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वो MadhyaPradesh में काम करना शुरू कर देगी, जिसकी घोषणा shivraj singh chouhan पहले ही कर चुके हैं और वो सीधे अपने कार्यालय गए हैं। चूंकि उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस से लड़ाई में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जो आदेश दिया है, जो निर्देश दिए हैं राज्यों को, हमें उस दिशा में आगे बढ़ना है। उसके अलावा एक और बड़ी चुनौती होगी कि राज्य का बजट अभी तक पास नहीं हुआ है, तो इस बार बजट भी पास उन्हें जल्दी से जल्दी कराना पड़ेगा, क्योंकि बजट पास कराना किसी भी राज्य या केंद्र सरकार के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। सरकार के तमाम जो खर्चे होते हैं बजट पास होने के बाद ही हो सकते हैं, तो इस स्थिति में इसी हफ्ते में वो बजट भी पास कराएंगे। उसके अलावा कोरोना को लेकर नई रणनीति बनेगी और भी जो तमाम वो मुद्दे हैं, चाहे किसानों का मुद्दा हो, चाहे बेरोजगारी का मुद्दा हो या दूसरे अन्य मुद्दे हो, स्वास्थ्य की जो समस्या है उसको लेकर अब ये सरकार जल्दी से जल्दी इस पर काम में जुट गई है। इसका संकेत आज मिल गया है कि आज ही शपथ लेते हुए लेने के साथ ही shivraj singh chouhan ने अब काम करना भी शुरू कर दिया है। तो उन लोगों की जो भविष्यवाणियां थी, कमलनाथ की तरफ से, कांग्रेस की तरफ से कहा गया था कि छः महीने के अंदर कमलनाथ फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे, झंडा भी फहराएंगे, तो ये सारी की सारी जो दिन में सपने देखने की बातें हो रही थी सरकार गिरने के बावजूद भी, अब उनको करारा झटका लगा है। और उन लोगों को भी झटका लगा है जो लाल हरे चैनल कुछ अफवाहें उड़ा रहे थे कि shivraj singh chouhan को इस बार मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाएगा, मुख्यमंत्री के नाम पर कैलाश विजयवर्गीय हो सकते हैं। फिर उसके बाद उन्होंने Narendra सिंह तोमर का नाम लेना शुरू किया, उसके बाद नरोत्तम मिश्रा का नाम भी लिया गया, लेकिन वो लोग भूल गए थे कि shivraj singh chouhan के दम पर ही भारतीय जनता पार्टी पिछले चुनाव में 107 सीट जीतने में कामयाब हुई थी और इसको लेकर किसी के मन में भी कोई शंका नहीं थी, चाहे गृह मंत्री Amit Shah हो, प्रधानमंत्री Narendra Modi हो या फिर भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान जो अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा, उनमें से किसी को भी इस बात पर शंका नहीं थी और ना ही विधायकों के बीच में इस तरीके का कोई ऐसा नाम पर बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही थी। हालांकि चर्चाएं होती है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक लोकतांत्रिक पार्टी है, उसके बावजूद लगभग ये तय था कि शिवराज ही बनेंगे मुख्यमंत्री और इसीलिए फिर उसके बाद बधाइयों का तांता भी शुरू हुआ। jyotiraditya scindia से लेकर तमाम जो केंद्रीय मंत्रिमंडल के सदस्य हैं उन सभी ने बधाई दी, प्रधानमंत्री ने बधाई दी और गृह मंत्री ने भी बधाई दी, उसके अलावा तमाम जो राज्यपाल वगैरह ने भी उनको बधाई दी है। तो निश्चित तौर पर उन बधाइयों के साथ में अब shivraj singh chouhan के ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी होगी कि उस प्रदेश को दोबारा से उन्हें संभालना है जिसकी मुखिया वो पंद्रह महीने पहले थे और इन पंद्रह महीनों में बहुत सारी चीज़ें इस प्रदेश में कांग्रेस की गवर्नमेंट ने बदल दी, बहुत सारे ऐसे काम कर दिए कि जिनको सुधारने में उन्हें कम से कम दो तीन महीने तो लगेंगे। साथ ही साथ उनके ऊपर जिम्मेदारी ये भी होगी जो लूट तंत्र और दलाली का जिक्र विधायकों ने भी किया, jyotiraditya scindia ने भी किया और shivraj singh chouhan भी विपक्ष के नेता के तौर पर करते रहे, उस लूट तंत्र में जो लोग इन्वॉल्व थे, अब उनको ये कितनी जल्दी जेल की सलाखों के पीछे ले जाते हैं, कितनी जल्दी उन सभी मामलों की तह तक जाते हैं और उन सारे के सारे जो लूट के घोटालों के जो राज हैं उनको खोलकर जनता के सामने रखते हैं, जिसको जनता को पूरी तरीके से इनके साथ खड़े होने में कोई देर नहीं लगे। और ये इनकी प्राथमिकताओं में भी होगा, क्योंकि 24 सीटों पर चुनाव भी होने हैं प्रदेश के अंदर छः महीने के भीतर। तो सबसे बड़ी चुनौती उनकी यही होगी कि उस लूट तंत्र, उस दलाली तंत्र और जो कुव्यवस्था की स्थिति बन रही थी कमलनाथ के राज में, उसको किस तरीके से सुधारा जाए और लोगों को ये विश्वास दिया जाए कि एक बार फिर से मामा आ गया है राज करने के लिए, भांजों भांजियों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि शिवराज कहते हैं अपने बारे में, जब भी वो भाषण देते हैं तो युवाओं के लिए मामा बन के वो भांजे भांजी का जिक्र करते हैं, बहन का जिक्र करते हैं। तो सीधे तौर पर वो तमाम योजनाएं जो कमलनाथ ने बंद कर दी थी, जो कि shivraj singh chouhan पिछले पंद्रह सालों से चला रहे थे, जिसकी वजह से वो लोकप्रिय बने हुए थे, उन सभी योजनाओं को भी अब वो दोबारा से शुरू करेंगे। तो ये सारी जिम्मेदारी लेकर उन्हें बजट भी पास करना है, लेकिन अब से उन्होंने चूंकि कोरोना पर काम शुरू कर दिया है, इसके लिए जय हिंद, जय भारत।